आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
एक प्रोटॉन और alpha-कण जिनकी गतिज ऊर्जाएं क्रमशः Kp और K alpha है, किसी चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत प्रवेश करते हैं। यदि प्रोटॉन और alpha-कण के प्रक्षेप पथों की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात एक है तो Kp अनुपात के alpha के अनुपात का मान होगा। ए ऑप्शन एक अनुपात चार, बी आठ अनुपात एक, सी एक अनुपात आठ, डी चार अनुपात एक। देखिए दोस्तों, प्रश्न में क्या बोला जा रहा है कि एक प्रोटॉन है दोस्तों, ठीक है, और एक alpha-कण है, इनकी गतिज ऊर्जा दे दी है Kp और K। इसी चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत प्रवेश करते हैं तो इनकी जो प्रक्षेप पथों की जो त्रिज्याओं का अनुपात है ना, दो अनुपात दे दिया है दोस्तों, ठीक है। तो Kp अनुपात के alpha का मान क्या होगा ये हमसे पूछा जा रहा है दोस्तों, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, कोई भी जैसे कण है दोस्तों, ठीक है, मान लो यहाँ पर कोई भी कण है, जैसे ही वो चुंबकीय क्षेत्र में आता है, ये क्रॉस क्रॉस करके मैंने दर्शाया दोस्तों, ये किसको बता रहा है दोस्तों, चुंबकीय क्षेत्र बी को बता रहा है, ठीक है। तो जैसे ही चुंबकीय क्षेत्र में आता है ना, तो इसका पथ देखिए ऐसे वृत्ताकार हो जाता है दोस्तों, ठीक है। मान लीजिए इस वृत्ताकार पथ की त्रिज्या आर है दोस्तों, ठीक है। तो इस वृत्ताकार पथ में ये अब गति करने लगता है दोस्तों, इसी के अनुदिश गति करने लगता है, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा दोस्तों, अब देखिए इसके इस प्रश्न में क्या दिया दोस्तों, ये त्रिज्या का अनुपात दे दिया है ना, एक प्रोटॉन और एक alpha-कण है, ठीक है। हमारा बी का मान देखिए दोनों के लिए सेम है, ठीक है। तो आर बराबर हमारा क्या सूत्र मिलता है दोस्तों, आर बराबर एम वी बटा बी क्यू, ठीक है। एम द्रव्यमान हो जाएगा, वी उसका वेग हो गया दोस्तों, ठीक है, और बी जो है है ना, चुंबकीय क्षेत्र हो गया, और यहाँ पर क्यू जो है हमारा आवेश हो गया दोस्तों, ठीक है। तो तो मैं अगर यहाँ से v का मान निकालता हूँ दोस्तों, ठीक है, v का मान क्या मिल जाएगा, देखिए ये उल्टा हो जाएगा, इस तरफ जाएगा तो, है ना, ये बी क्यू आर बटा यहाँ पर एम आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ये v है ना, इसका वेग हो जाएगा। अब देखिए अगर मैं इसकी गतिज ऊर्जा निकालूं दोस्तों, तो गतिज ऊर्जा का सूत्र k बराबर एक बटा दो एम वी का वर्ग, ठीक है। तो एक बटा दो एम और v के जगह देखिए इसको समीकरण एक मान लेते हैं, v का मान यहाँ से रख देंगे दोस्तों, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, b का वर्ग, q का वर्ग, r का वर्ग और ये m का वर्ग, ठीक है। तो ये समीकरण एक से हमको मिल गया दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ से देखिए एक m कट जाएगा दोस्तों हमारा, ठीक है। तो यहाँ से क्या मिल जाएगा, b का वर्ग, q का वर्ग, r का वर्ग और बटा m।
तो ये हमारा गतिज ऊर्जा का एक्सप्रेशन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब देखिए बी तो हमारा नियत है दोस्तों, है ना, चुंबकीय क्षेत्र दोनों कणों के लिए। आवेश अलग अलग हो सकता है है ना, आर भी अलग अलग हो सकता है, द्रव्यमान अलग अलग होता है। तो के जो है ना डायरेक्टली अनुक्रमानुपाती हो रहा है क्यू का वर्ग, आर का वर्ग और यहाँ पर एम। तो अगर हम लोग क्या लिखा ले दोस्तों, के के पी बटा के अल्फा, है ना, यही ज्ञात करना है दोस्तों। तो हमको क्या मिल जाएगा दोस्तों, देखिए क्यू पी का वर्ग, आर पी का वर्ग बटा एम पी, ठीक है, बटा में क्या मिल जाएगा हमारा, अल्फा के लिए क्यू अल्फा का वर्ग, आर अल्फा का वर्ग और बटा एम अल्फा, यही मिल जाएगा दोस्तों। अब इसको अनुपात के रूप में लिखते हैं, क्यू पी का वर्ग, आर पी का वर्ग और बटा में यहाँ पर एम पी आ जाएगा और इस तरफ उल्टा हो जाएगा दोस्तों, एम अल्फा गुणित क्यू अल्फा का वर्ग और ये आर, आर अल्फा का वर्ग, ठीक है। अब देखिए इसको अगर हम लोग सिस्टमेटिक जमाएं तो क्यू पी बटा क्यू अल्फा का वर्ग ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। वैसे ही आर पी बटा आर अल्फा का वर्ग और एम अल्फा बटा एम पी ऐसे लिख सकते हैं दोस्तों, है ना। हमारा जो आवेश होता है ना, एक इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है और अल्फा में जो आवेश होगा वो दो इलेक्ट्रॉन के बराबर होगा दोस्तों, ठीक है। तो आर पी बटा आर अल्फा दिया हुआ है दोस्तों हमको। यहाँ पर देखिए प्रोटॉन और अल्फा के त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात एक है, ठीक है। तो ये दो अनुपात एक यहाँ लिख देते हैं और एम अल्फा बटा एम पी क्या हो जाएगा, जो अल्फा होता है ना, alpha-कण का जो द्रव्यमान होता है प्रोटॉन का चार गुना होता है दोस्तों, ठीक है। तो ये इस तरीके से मिल जाएगा। तो देखिए एम पी यहाँ से कट गया, ठीक है, ये ई कट जाएगा तो यहाँ क्या मिल जाएगा दोस्तों, देखिए एक बटा दो का वर्ग मतलब एक बटा चार, यहाँ दो दूनी चार और यहाँ चार, तो ये एक चार चार यहाँ से कट गया दोस्तों, ठीक है। तो हमारा क्या मिल जाएगा दोस्तों, अनुपात चार मिल जाएगा, चार बटा एक, है ना, यानी अनुपात अगर देखें तो चार अनुपात एक हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। के पी अनुपात के अल्फा का कितना मिल गया दोस्तों, अनुपात चार अनुपात एक। ऑप्शन चेक कर लेते हैं तो देखिए डी ऑप्शन हमारा सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।